जय माता दी, मित्रों आपको पता ही है कि हिंदू धर्म में चैत्र नवरातरी का विशेश ही महत्व है। चैत्र महीने में पढ़ने वाला ये नौ दिन का त्याहार हमारे देश में बड़े ही धूम धाम से मनाया जाता है। लोग इन नवरातरी के दिनों में माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा करते हैं, व्रत करते हैं और माता को भोग अर्पित करते हैं। मगर दोस्तों आपने देखा होगा कि नवरातरी के दिनों में नौ दिनों तक माता की चौकी को हर हिंदू परिवार में सजाया जाता है। क्या आपको पता है कि इसके पीछे की विशेश मान्यता क्या है। क्योंकि मंदिरों में माता की चौकी सजाने की प्रथा भी लंबे समय से चली आ रही है, लोग घरों में माता की चौकी पर माता की मूर्ती, तस्वीर और कलश की स्थापना करते हैं, और और कलश के प्याले में जो भी उगाते हैं, क्योंकि इसके पीछे ये भी मान्यता है कि ये जो माता की चौकी पे लगाए हुए जो हैं, ये जितने हरे होकर बढ़ते हैं, उतनी ही हगर में खुश हाली आती हैं। आपको बता दें कि माता की चौकी को सजाने और इसे निश्चित दिन को हटाने के जोतिश में कुछ नियम बनाए गए हैं। आप जो घर में माता की पूजा करने उनको खुश करने की लिए जो चौकी सजाते हैं, इसकी स्थापना नवरातरी के पहले दिन यानि प्रतिप्रदा के दिन करते हैं, साथ ही इसके साथ ही एक कलश भी स्थापित करते हैं, इसके उपर नारियल भी रखा जाता है। और अगर आप नौ दिन तक माता का वरत रखते हैं, तो आप अखंड जोती भी प्रजवलित करते हैं, जिसको पुरे नौ दिन तक प्रजवलित किया जाता है. इसके पीछे एक ये भी मान्यता है कि अगर आप अखंड दीपक प्रजवलित करते हैं, तो आपको घर को कभी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए. और नौ दिन तक सक्ची श्रद्धा से माता का पूजन करें, इससे माता अपने भक्तों से प्रसन्न होती हैं. एक रिपाद रस्ती उन पर बरसाती हैं. नवरातरी की नौ दिन पुरे होने के बाद माता की चौकी को दस्वी के दिन हटाया जाता है, मगर इसको हटाने की भी नियम हैं. नवरातरी में कन्या पूजन के बाद सही तरीके से माता कीचों की हटाने के भी कुछ नियम हैं. और आपको बता दे की कलश के उपर जो नारियर रखा जाता है और जो चावल कलश के निचे लगाए जाते हैं. इनका सही तरह से प्रयोग होना चाहिए. मान्यता यह भी है. दोस्तों की की दस्वी तिथी को ही आपको दुरगा माता का विसरजन क्या जाना चाहिए. आपको बता दे की नवरातरी के नौ दिन घर में बहुत ही अच्छा शुभ योग बनता है. और इन दिनों में घर में पूजा करने से खुशाली आती है. और फिर नौ द दिन तक माता की चौकी को घर में रखने के बाद इसी वजह से माता की चौकी को दस्वे दिन हटाया जाता है. जब आप माता की चौकी को दस्वे दिन हटाते हैं, तो आप सभी के मन में ये बात आती है कि माता की चौकी पे जो माता के नीचे चावल और कलश के नीचे जो लगाये जाते हैं और जो कलश के उपर जो नारियल लगाया जाता है उनका फिर बाद में क्या करना चाहिए क्योंकि दोस्तों माता की चौकी को हटाने के पर मूर्ती, तस्वीर को तो आप उनकी जगह लगा देते हैं, मगर चौकी के चावल और कलश का नारियल इनका आखिर आपको क्या करना है, ये सवाल सभी के मन में बना रहता है तो आपको बता दें कि आपको कलश के निवहे रखें चावल और अन्य सामगरी को किसी नदी में बहते पानी में विसर्जित करना चाहिए कलश में जो चावल रखे-रखे होते हैं उनको आप चाहें तो पक्षियों को खाने को डाल दें और चाहें तो आप पीपल आवला बरगद इन में से किसी भी पेड के पास मिट्टी में चावल के दाने को दबा दें और जो नारियल चौकी पर रखे कलश के साथ होता है उसे प्रसाद के रूप में कन्याओं में बाट दें और परिवार समेथ सभी ग्रहन करें और जो आम के पते से कलश के जल को अपने घर के चरों कोनो और सभी सदस्य के ऊपर छिड़कें आप अगर चाहें तो उस जल को प्रसाद के रूप में भी ग्रहन कर सकते हैं और मान्यता ये भी की कलश के अंदर जो नौ दिनों तक माता लक्ष्मी का वाश होता है इसलिए कलश का जो जल होता है तो सबसे पहले उस जल को घर के किचिन में छिड़कें और उसके बाद अपने बेडरूम में उसके बाद आप घर के हर हिस्से में उसे छिड़क सकते हैं शिवाय अपने घर के वाश रूम को छोड़कर आप लोग जब भी माता रानी का कलश स्थापित करें तो उसमें एक रूपय का एक सिक्का जरूर डालें और नौ दिन पुरे होने के बाद इस सिक्के को आप इस कलश से निकाल कर अपने घर में अपनी अलमारी में जिसमें आप अपना पैसा जेवर रखते हैं उसके अंदर रख दें और जो कलश पे आप कलावा बांधते हैं उस कलावे को खोल कर आप अपने हाथ पर बांध ले क्योंकि ये जो कलावा होता है ये माता रानी का सिद्ध रक्षा कवच होता है जो हर मुसीबत से आपकी रक्षा करता है माता की चौकी को दस्वी के दिन आप हटाएं सबसे पहले आप नहा कर स्वच्छ होकर माता रानी की पूजा करें उसके बाद अपनी कोई भी पूजा में जो भी आप से भूल हुई है क्योंकि भूल सभी से कुछ ना कुछ हो जाती है पूजा में तो उसके लिए माफी मांगे माता रानी से और फिर जाके आप चौकी को हटाएं अगर आपको ये बताई गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें धन्यवाद जय माता दी